तो आज मैं आपको एक मैंने पेंटिंग मैं थी 2019 में जैसा कि आप देख सकते हैं यह इसे मैंने फोटो इंटरनेट से लिकाला था और मैंने यह बनाया था कलर मैंने हिसाब से कर दिया था जो कि बिल्कुल मुझा नहीं आ रहा है और एक्चली हुआ यह था कि यह पेंटिंग में मैंने एक रेजिन का लेयर यह देखो किया था बट वो ठीक से हुआ नहीं था यह लेख सकते हो काफी खराब हो चुका है यह कॉर्णर से तो ठीक से हुआ ही नहीं है रेजिन बहुत कम बचा हुआ था मुझे लगा कि शायद आजाएगा कहीं ना कहीं वह पूरा मैंने अच्छे से स्प्रेड भी किया बट मैं फिर चला गया बाहर उसी दिन और घरवालों ने इसको ऐसे किसी कॉर्णर रख दिया सारा धोल चिपक गया में रेजिन ज्यादा था अधनर कम था तो इस वाज़े से अभी भी यहां पर तो इसको मुझे फिक्स करना है तो मैंने सोचा है कि क्यों ना मैं इसकी उपर एक नई पेंटिक बना जी रेजिन और किया है तो फिर उसका क्लियर इसमें लगा हूं तो मैं यह प्रोसेस आपको पूरा आज के वीडियो में दिखांगा वेल मैंने अभी सोचा नहीं है कि मै अपने मन से कुछ एपस्ट टाइप का इसमें कुछ बनाओं लेट सी कि मैं क्या बनाता हूं वैसे इसले दो घंटे से मैं सोचे रोगी तक मिछे कोई आइडिया नहीं आया है आदा घंटा और सोच के देखते हैं फिर कुछ बनाएंगे वैसे मैंने एक वीडियो भी बनाय किया था उसके उपर मैंने सबसे पहले अप्लाए था ऐा की यह सुखने के बाद मैंने पूर का का की ओअधे बहुत ऐसके अब भॉड उता अपने हाथ पर लगा लिया है सदेट के मैं इसमें डिजाइन बना सकूं जैसा कि देख सकते हैं कुछ इस तरह से यह होने के बाद मैंने फिर से किया फोरा सा घीला करके क्यों कि अधर सब्सक्राइब हो गया था अगर आप 3 धकन ब्रेजिन ले रहे हैं तो आपको सिर्फ एक धकन उसका हाडनर लेना है तो यह 3-1 का accurate ratio है ठीक है इसमें आपको यही चीज़ सॉलो करना है मैंने काफी बार खिया तो मैंने बिना मेजर में के डाल दिया मुझे पता है कितना कितना लगेगा यह मिक्स करने के बात आपको ऐसे अपलाई कर देना है मैं यहां पर जादा डीटेल में नहीं बता रहा हूं इसके लिए मैंने एक वीडियो बनाए वहां पर मैंने सब कुछ किया हुआ है तो हमारा फाइनल पेंटिंग रेटी हो चुका है ठेक लोग मुझे सदेनली आइडिया है कि क्यों मैं कुछ बीच में वाइट रखूं बैक्राउंड में और मेरे हाथ ता कुछ निशान हो वह भी कलरफुल तो बस मैंने वही किया है आई होप यह अच्छा दिख रहा होगा अगर आप यह से रेजिन वर्क करना चाहते हैं अपने कैंवस बोट के उपर तो यह बहुत इजी है मैंने वीडियो बना है वह आप चेक कर सकते हैं बट मैं एक सजेशन यहां पर दे देना चाहता हूं कि जब आप रेजिन अप्लाई करेंगे रेजिन और हाड़नर तो होते हैं उसको टैप करने से वह 90 परसेंट चले जाते हैं कुछ एकाद रह जाते हैं उसको आप लाइटर या माचिस की हल्प से आप उसको भी हटा सकते हो ठीक है और सबसे ज़रूरी चीज है कि जिस रूम में आप इसको ड्राई करने के लिए रखोगे और उमिक्दम अब इसको पोर किया था और अभी दो बजने दो पहर के तो अभी जाके राइ हुआ है तो आपको कम से कम बारा घंटे दो देने ही पड़ेंगे इस इंपोर्टेंट चीज है कि कैन्वस को आपको चारों तरब से सील करना पड़े मैंने सबसे पहले टेप यहां पे साइड म अच्छा लुक आता है इसमें और यह सेफ हो जाता है हमारा पेंटिंग इसको आप कपड़े से पोच भी सकते हो तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अब नेक्स वीडियो में अगर आपको इस पेंटिंग का मतलब समझ में आया है तो आप कॉमें सेक्शन में जर